हाय एवरीवन, आइए आज की इस वीडियो में हम क्लास सिक्स का Geography यानी कि भूगोल का चैप्टर नंबर फोर मानचित्र, इस चैप्टर से रिलेटेड सारे सॉल्यूशन आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं, जो कि आपके NCERT बुक का सॉल्यूशन होने वाला है, ठीक है। इससे पहले वाले चैप्टर्स का भी सॉल्यूशन आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो पहले वाला सॉल्यूशन चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। ओके, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपका, निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर संक्षेप में दीजिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में ही कई क्वेश्चंस आपके दिए हुए हैं, ठीक है। तो आइए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का पहला क्वेश्चन देखते हैं। ओके, पहला क्वेश्चन आपका कह रहा है मानचित्र के तीन घटक क्या हैं, ठीक है। तो मानचित्र के तीन घटक क्या है ये आपको बताना है, ठीक है। तो आंसर में आपको लिखना है मानचित्र के तीन घटक, पहला हो गया दूरी, फिर दिशा और फिर प्रतीक। ओके, यानी कि डिस्टेंस हो गया, डायरेक्शन हो गया और फिर सिंबल हो गया, प्रतीक यानी कि संकेत, ठीक है। तो इस तरह ये इनके तीन घटक हो गए हैं, ठीक है। चलिए इसी का क्वेश्चन नंबर टू है, चार प्रमुख दिशाएँ क्या हैं। ओके, तो चार प्रमुख दिशाएँ, चार प्रमुख दिशाएँ पूरब, ओके, पूरब, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण है, ठीक है। पूरब कौमा पश्चिम कौमा उत्तर और फिर और दक्षिण, ये जो है जो है प्रमुख चार दिशाएँ हैं यानी डायरेक्शन है। इसके अलावा अन्य जो है चार मध्यवर्ती दिशाएँ कहलाती है, जैसे कि उत्तर पूरब हो गया, दक्षिण पूरब हो गया, दक्षिण पश्चिम हो गया और उत्तर पश्चिम हो गया, ठीक है। जैसे समझिएगा, ठीक है। देखिए ये अब मान लीजिए आप क्या क्या हो गया, ईस्ट, देखिएगा एक मिनट, देखिए ईस्ट वेस्ट मान लीजिए, नॉर्थ साउथ, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका earth east west north south, यानी कि पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण। अब ये देखिए फिर ईस्ट नॉर्थ, यानी कि ये हो गया आपका क्या, ईस्ट नॉर्थ। इसी तरह नॉर्थ, ये ये जब बीच वाला है मध्यवर्ती दिशा है, यानी ये जो दिशा है ना, इन दोनों के बीच का दिशा बना है चार अलग, ठीक है। तो इस तरह चार हो गया प्रमुख और चार मध्यवर्ती दिशाएं हो गई, ठीक है। ओके, चलिए इसी का क्वेश्चन नंबर थर्ड है, मानचित्र के पैमाने शब्द से आपका क्या तात्पर्य है, ठीक है। तो मानचित्र के पैमाने शब्द से आप क्या समझते हैं, इसका क्या मतलब होता है। ओके, देखिए पैमाना जो है जमीन का वास्तविक दूरी और मानचित्र पर दिखाई गई दूरी के बीच का अनुपात होता है, यानी कि रेशियो होता है, ठीक है। कागज़ पर एक छोटी दूरी जमीन पर एक बड़ी दूरी का प्रतिनिधित्व करती है। ओके ओके, जैसे आपने लिखा कि इस ज़मीन की जो चौड़ाई है पचास फीट है, क्या है, पचास फीट है इस ज़मीन की चौड़ाई। तो क्या आप ये पचास फीट जो लिखोगे तो पचास फीट का पेज होना ज़रूरी नहीं है, है ना। यानी कि आपको क्या करना है, प्रतिनिधित्व कराती है कि भाई हाँ ये जो है पचास मीटर का ये ज़मीन है, ठीक है। जहाँ लिख रहे हैं वो पचास मीटर का पेज नहीं होना ज़रूरी है, ठीक है, पचास फीट का पेज होना ज़रूरी नहीं है, ठीक है। ओके, इस उद्देश्य के लिए एक पैमाना चुना जाता है, ठीक है। ओके, चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर इसी का फोर, मानचित्र ग्लोब से अधिक उपयोगी कैसे है, ठीक है। देखिए मानचित्र जो है ग्लोब से अधिक उपयोगी होते हैं क्योंकि मानचित्र से हम किसी भी देश, राज्य, जिले, कस्बे और गांव का अलग-अलग अध्ययन करते हैं। ग्लोब से हम संपूर्ण पृथ्वी का ही अध्ययन कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह मानचित्र जो है ग्लोब से अधिक उपयोगी है, ओके। चलिए इसी का क्वेश्चन नंबर फाइव, मानचित्र और योजना के बीच अंतर बताएं, ठीक है। तो पहले बात कर लेते हैं मानचित्र के बारे में, ओके। तो पहला यहाँ पे आपको लिखना है इस तरह, आप रोमन में चाहते तो रोमन में आप लिख सकते हो, ओके, बट यहाँ पे पॉइंट दे करके मैंने बताया है, आप चाहो तो रोमन में लिख लेना। पहला है मानचित्र पृथ्वी की सतह का एक प्रतिनिधित्व या रेखा चित्र है, ठीक है। दूसरा है हम चीज़ों को बड़े पैमाने पर बना सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया मानचित्र, ओके। अब योजना की बात कर लेते हैं। तो योजना का पहला पॉइंट है योजना बड़े पैमाने पर एक छोटे से क्षेत्र का चित्रण है, ठीक है, ओके। इससे भी चाहो तो इस तरह रोमन अंक में इस तरह आप लिख सकते हो, ठीक है। इसी का सेकंड स्टेप है हम किसी कमरे की लंबाई और चौड़ाई जैसे छोटे पैमाने पर चीज़ें बना सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह आपको मानचित्र और योजना में डिफरेंस लिख लेना है, ठीक है, ओके। चलिए आप देखते हैं क्वेश्चन नंबर इसी का सिक्स, कौन सा मानचित्र विस्तृत जानकारी प्रदान करता है, ओके। तो बड़े पैमाने का मानचित्र विस्तृत जानकारी प्रदान करेगा, यानी कि बिल्कुल ही क्लियर जानकारी जानकारी देगा हमें, ठीक है, ओके। इसी का क्वेश्चन नंबर सेवन है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ही, मानचित्र पढ़ने में प्रतीक किस प्रकार सहायता करते हैं, यानी कि सिंबल जो है किस प्रकार सहायता करते हैं संकेत मानचित्र को पढ़ने में, ठीक है, ओके। तो आंसर में लिखना है पहला पॉइंट, पहला पॉइंट, ओके। मानचित्र पर इमारतों, सड़कों, पुलों, पेड़ों, रेलवे लाइनों जैसे जैसी विभिन्न विशेषताओं का वास्तविक आकार और और आकृति बनाना संभव नहीं है, इसलिए इनके स्थान पर भिन्न भिन्न प्रतीकों का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, ओके। जैसे मंदिर बनाना है, ठीक है, जैसे मान लीजिए क्या बोलते हैं इमारत बनाना है, तो इमारत का एक लोगो होता है, ठीक है, सड़क का एक लोगो होता है कि लोगो से पहचान लेंगे हाँ ये सड़क की बात हो रही है, वहाँ पे सड़क बनाने की जरूरत नहीं है, पुल बनाने की जरूरत नहीं है, एक लोगो तय कर लिया गया है, ठीक है, ओके। चलिए इसी का नेक्स्ट पॉइंट है, ये चिन्ह सीमित स्थान में बहुत सारी जानकारी देती है, यानी बहुत ही कम जगह लेकर के बहुत सारी जानकारी दे देती है, ठीक है, ओके। मानचित्र आसानी से बनाए जा सकते हैं और पढ़ने में आसान होते हैं, ठीक है, ओके। इसी का नेक्स्ट पॉइंट है, यदि आप किसी क्षेत्र का भाषा नहीं जानते हैं तो भी आप इन प्रतीकों की सहायता से मानचित्रों से जानकारी एकत्र कर सकते हैं, यानी कि हासिल कर सकते हैं, ठीक है, ओके। यानी कि सिंबल के बारे में तो आप जानका, आपको जानकारी हो गई, उसमें तो लैंग्वेज लिखा हुआ होता नहीं है, सिर्फ लोगो रहता है, ओके। तो वो आप देख करके पता कर सकते हो कि ये कहना क्या चाह रहा है, ठीक है, ये फिगर ये कहना क्या चाह रहा है, ये मानचित्र कहना क्या चाह रहा है, ठीक है।
इसी का नेक्स्ट पॉइंट नंबर फाइव है, मानचित्र की एक सार्वभौमिक भाषा होती है जिसे सभी लोग समझ सकते हैं, ठीक है। ओके, तो इस तरह इसका आंसर आपको लिख लेना है, ठीक है। ओके, चलिए अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर, सही उत्तर पर निशान लगाएं, ठीक है। इसी का पहला क्वेश्चन है, वनों के वितरण को दर्शाने वाले मानचित्र। ओके, तो यहाँ पे तीन ऑप्शन है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर खो, विषयगत मानचित्र, ठीक है। इसी का क्वेश्चन नंबर टू है, क्वेश्चन नंबर टू का ही टू नंबर, नीला रंग दिखाने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो नीला रंग दिखाने के लिए जल निकाय का प्रयोग किया जाता है, तो आपको को पे टिक कर लेना है, ठीक है। इसी का थर्ड नंबर क्वेश्चन है, एक कंपास का उपयोग किया जाता है। तो एक कंपास का उपयोग मुख्य दिशा ज्ञात करने के लिए ज्ञात किया करने के लिए किया जाता है, ठीक है। तो मुख्य दिशा ज्ञात करने के लिए यानी कि डायरेक्शन को जानने के लिए यूज किया जाता है कंपास का, ठीक है। ओके, इसी का क्वेश्चन नंबर फोर, एक पैमाने आवश्यक है। एक पैमाने किस तरह आवश्यक है? तो ये मानचित्र के लिए पैमाना आवश्यक होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो है को पे आपको टिक कर लेना है मानचित्र, ठीक है। तो इस तरह आज के इस वीडियो में हमने क्लास सिक्स का Geography यानी कि भूगोल का चैप्टर नंबर फोर मानचित्र चैप्टर से रिलेटेड NCERT बुक का सॉल्यूशन मैंने कंप्लीट किया है। ओके, जो कि टोटल दो क्वेश्चंस दिए हुए थे, बट इसी में कई क्वेश्चंस दिए हुए हैं, ठीक है। तो इसी तरह मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, ओके, नेक्स्ट चैप्टर के साथ। सो थैंक यू, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।